Student, welcome to our channel PKP. इस सेशन में करेंगे NCERT class9science chapter8 motion, जिसका क्वेश्चन नंबर 6 टू 10 आज करेंगे। इसके पहले आपका क्वेश्चन नंबर 1 टू 5 अपलोडेड है प्रीवियस वीडियोस में, तो आप उसको वहाँ से देख सकते हैं और बाकी आप अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं प्रीवियस वीडियोस से। तो आज हम देखेंगे मोशन चैप्टर का क्वेश्चन नंबर 6 टू क्वेश्चन नंबर 10। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं question number 6। Figure given below shows the distance time graph of three object A, B and C. Study the graph and answer the following questions. ठीक है, ये डिस्टेंस टाइम ग्राफ दिया हुआ है आपको। ठीक है, ये थ्री ऑब्जेक्ट है A, B and C, इनके आपको कुछ ग्राफ दिए हुए हैं, तो इनके बेस पर कुछ क्वेश्चंस आपसे पूछा गया है। Which of the three is travelling the fastest, इन तीनों में से कौन सा सबसे तेज चल रहा है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया, कौन सा ट्रैवलिंग कर रहा है फास्ट। तो ये जो स्लोप बनता है, ठीक है, ये किसका स्लोप हो जाता है, अगर हम डिस्टेंस बाय टाइम देखते हैं तो ये किसका होता है, स्पीड का, है ना। तो ये जो स्लोप बन रहा है ये किसका, स्पीड का है, तो स्लोप जिसका ज़्यादा होगा उसी का स्पीड क्या होगी, फास्ट होगी। ठीक है, तो स्लोप देखने के लिए हमको क्या देखना होता है, एंगल देखना होता है। तो सबसे पहले अगर हम बी का एंगल देखते हैं, दिस वन, एंड सी का एंगल आप देखोगे तो कुछ ऐसे बन जाएगा, एंड ए का एंगल आप देखेंगे तो कुछ ऐसा बनेगा। तो सबसे ज़्यादा एंगल किसका बन रहा है, बी का। तो सबसे ज़्यादा फास्टेस्ट, यानी कि फास्टेस्ट की यहाँ बात बात हो रही है कि which one is travelling the fast, then आपका आंसर क्या हो जाएगा, B is travelling the fastest. Clear. Question number 2 है, are all three ever at the same point on the road, क्या तीनों कभी एक सेम पॉइंट पर आ सकते हैं। तो आपने क्या देखा, यहाँ पर बी एंड सी कट कर रहा है, यहाँ पर बी एंड ए कट कर रहा है और यहाँ पर सी एंड ए कट कर रहा है। ठीक है, तो आपने देखा कि कभी कोई दो ऑब्जेक्ट एक दूसरे को कट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर ये तीनों लाइन दो दो करके एक दूसरे को कट करें, ये दोनों आपस में मिलकर, ये दोनों आपस में मिलकर और ये दोनों आपस में मिलकर, बट तीनों एक साथ कहीं पर भी कट नहीं कर रही हैं। ठीक है, तो आप यहाँ पर क्या लिखेंगे, आर क्वेश्चन पूछा गया था, are all the three at the same point on the road, नहीं, देन आप क्या लिखेंगे, no, never meet on the road same time. ठीक है, नाउ क्वेश्चन नंबर सी देखते हैं क्या है, how far has C travelled when B passes A. तो बी ए को जहाँ पर पास कर रहा है वो देखेंगे सबसे पहले, उसके बाद सी की टाइमिंग निकालेंगे। तो बी क्वेश्चन है आपका, how far has C travelled when B passes A. तो बी ने ए को कब पास किया, तो बी ने, आपने देखा बी ने ए को यहाँ पर पास किया। ठीक है, तो आपको क्या करना है, ये आपको लाइन बना लेनी है। ठीक है, उसके बाद बोला है कि सी का, ठीक है, तो सी की डिस्टेंस उस टाइम पर क्या रही होगी, ये क्वेश्चन पूछा गया है आपसे।
तो अब आप देखेंगे यहाँ पर सी कहाँ है, ये है ना, जब बी ने कट किया तो इस पॉइंट पर अगर आप सी की ये वैल्यू थोड़ा सा आगे बढ़ाएँ, ठीक है, लगभग ये है बी और ए कट किया, ठीक है, तो इस टाइम पर आपको सी की वैल्यू देखनी है, तो लगभग ये जाएगा, तो ये आएगा लगभग सेवन किलोमीटर के आसपास आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो B passes A to D at the same time C is at E which correspond to seven kilometre, hence B crosses A then C is at seven kilometre from the origin. आप इसको एग्जैक्ट जब स्केल पर देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा, ये डिस्टेंस मेजर कर लेंगे आप, ठीक है, uh, क्योंकि देखो जब ये दोनों जहाँ पर मिल रहे हैं वहाँ पर सी की वैल्यू देखनी है आपको ना, तो सी कहाँ पर है, इसी लाइन को आपको बनाना है, जहाँ पर ये लाइन सी को कट करे उसको आप इस साइड स्केल से मेजर कर सकते हैं ग्राफ पर, तो आपको प्रॉपर डिस्टेंस पता चल जाएगी। ये six point five to seven के बीच में आएगा आंसर, ठीक है, तो आप इसको देख लेंगे अच्छे से। नेक्स्ट कह रहा है how far has B travelled by the time it passes C, ठीक है, how far has B travelled by the time it passes C, तो अब बी और सी जहाँ पर मिलते हैं, ठीक है, ये आपको देखना है। तो बी कहाँ पर है, ये है, और सी कहाँ पर, ये है, तो ये दोनों जहाँ पर मिले, अब आपको ये लाइन ड्रॉ करनी है, तो यहाँ से एक लाइन ड्रॉ कर दीजिए, ठीक है। तो अब ये डिस्टेंस देखनी है किसकी, बी की डिस्टेंस देखनी है, ठीक है। तो लगभग ये कितने किलोमीटर आएगा आप ये देखेंगे, ठीक है, ये बी है तो बी की डिस्टेंस पूछा गया है इस टाइम पर, तो ये ओरिजिन है ज़ीरो और ये आपको डिस्टेंस देखनी है, तो ये लगभग आपका आएगा फोर किलोमीटर ये है, और ऊपर अगर आप इसको मेजर करेंगे स्केल से तो फोर प्लस ये लगभग टू के आसपास या वन पॉइंट फाइव के आसपास आप ले सकते हैं, तो फाइव पॉइंट फाइव के आसपास इसका आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये लिख सकते हैं आप, यहाँ पर फोर पॉइंट फाइव दिया हो, बट आप अगर प्रॉपर ग्राफ पर देखेंगे तो फाइव पॉइंट फाइव समथिंग आ जाएगा, ठीक है। या फिर आप इसको दूसरे तरीके से भी निकाल सकते हैं। देखो काउंट कर लो, एक दो तीन चार पाँच छः सात, यानी कि टोटल कितने ब्लॉक हो गए, सेवन ब्लॉक हो गए, है ना। तो यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी दी हुई है, फोर ब्लॉक, फोर दिया हुआ है, है ना, फोर दिया हुआ है। तो इसका मतलब जब सेवन ब्लॉक में आप देख रहे हैं फोर किलोमीटर, ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पर देखना है डिस्टेंस जहाँ पर ये कट कर रहा है एक दूसरे को, तो उसके ऊपर आपको कितना और ग्राफ दिख रहा है, थ्री दिख रहा है। तो जब सेवन ब्लॉक में फोर किलोमीटर है तो ऊपर नेक्स्ट साढ़े तीन में टू किलोमीटर होना चाहिए, है ना, तो थ्री अप्रॉक्सीमेटली है, तो वन पॉइंट एट करके ले लेंगे तो फाइव पॉइंट एट के आसपास आपको ये वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। I hope आपको ये समझ आया होगा।
क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। A ball is gently drop from a height of twenty kilometre. ऊपर है कोई बॉल, यानी कि कोई रूफ है, कोई छत है जहाँ से एक बॉल को ड्रॉप किया जा रहा है और ट्वेंटी मीटर हाइट है, ठीक है। तो एच की वैल्यू आपको क्या मिल गई, twenty metre. If its velocity increases uniformly at the rate of ten metre per second square, A की वैल्यू आपको गिवन है ten metre per second square, with what velocity will it strike the ground, और इनिशियल वैल्यू कितनी गिवन है आपको, जीरो, ठीक है। तो आपसे पूछा गया है with what velocity will it strike the ground, after what time will it strike the ground, ठीक है। टाइमिंग पूछा गया है आपसे और वेलोसिटी पूछी गई है। तो इसके लिए आप दो फार्मूला यूज कर सकते हैं। सबसे पहले अगर हम देखते हैं यहाँ पर तो आपको मोशंस के तीनों फार्मूले पता होने चाहिए। V is equal to U plus A T, S is equal to U T plus half A T square. तो इसी दोनों फार्मूले से हम निकाल लेते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं यहाँ से डिस्टेंस, ठीक है। तो जब डिस्टेंस देखते हैं यहाँ से तो आपको कितना दिया हुआ है, ट्वेंटी मीटर है ना। तो डिस्टेंस दिया है ट्वेंटी मीटर, तो एस की जगह पर ट्वेंटी पुट करेंगे। इनिशियल वैल्यू you की वैल्यू जीरो है तो ये जीरो हो जाएगा पूरा का पूरा term, plus half A, A की वैल्यू गिवन है आपको टेन और टी की वैल्यू आपको निकालनी है, ठीक है। तो टी स्क्वायर कर दीजिए, तो ये हो जाएगा आपका टू फाइव सा टेन, तो आपको मिल गया five T square is equal to twenty के, ठीक है। फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, टी स्क्वायर आपको मिल गया फोर के, then T is equal to क्या हो जाएगा अंडर रूट फोर, जिसकी वैल्यू होती है टू, यानी कि टी की वैल्यू आ गई फोर, यानी टी की वैल्यू आ गई टू सेकेंड, ठीक है। और अब आपको निकालना है वेलोसिटी, तो टाइम पता चल गया, वेलोसिटी आप इस फॉर्मूले पर अप्लाई करते हैं, v is equal to U plus A T, U की वैल्यू है जीरो, ए की वैल्यू है टेन, टी की वैल्यू है टू, तो टेन टू ज़ा ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड हो जाएगा वेलोसिटी, ठीक है। तो आपको दोनों ही कॉन्सेप्ट याद रखना है, इस तरीके से आपको निकालना है टी की वैल्यू और इस फॉर्मूले से निकालना है आपको, अ, वेलोसिटी। क्वेश्चन नंबर एट है, the speed time graph for a car is shown in the figure, ठीक है। एक फिगर है जिसमें आपको, अ, ग्राफ दिखाया गया है। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, find how far does the car travel in the first four second, shaded the area on the graph that represent the distance travelled by car during the period, ठीक है। तो अब अगर हम यहाँ पर देखते हैं, ठीक है, फोर सेकेंड की बात की गई तो फोर सेकेंड आपको ये लेना है और फोर सेकेंड में आपको ये ग्राफ देखना है। तो ये वाला पोर्शन है जो कि वो इतने सेकेंड में कवर कर रहा है, तो आप इस एरिया को शेडेड कर दीजिए। इसको बोला है कि इसको आपको शेडेड करना है, ठीक है, ग्राफ पर। और आपको निकालना है डिस्टेंस कि कितना डिस्टेंस वो ट्रेवल कर रहा है। तो फॉर्मूला हो जाएगा आपका डिस्टेंस इज इक्वल टू इस पूरे को आपका क्या निकालना है, एरिया। तो एक तरीके का ये ट्रायंगल बन गया, half base into height, base कितना है फोर सेकेंड तो फोर ले लेंगे, हाइट कितना है सिक्स तो सिक्स ले लेंगे, टू टू जा फोर, सिक्स टू जा ट्वेल्व, ठीक है। तो डिस्टेंस आ जाएगी ट्वेल्व मीटर। देन कार कितना ट्रेवल कर रहा है, ट्वेल्व मीटर कार ट्रेवल कर रहा है, ठीक है।
आपको ये क्लियर हो जाना चाहिए। क्वेश्चन दूसरा है, which part of the graph represent uniform motion of the car. कौन सा पार्ट कर रहा है रिप्रेजेंट यूनिफॉर्म मोशन? तो सिक्स के बाद आप देख रहे हैं स्पीड कांस्टेंट हो जा रही है, तो ये क्या कर रहा है, एक यूनिफॉर्म मोशन में ट्रबल कर रहा है, तो आप इसको लिख सकते हैं आफ्टर सी। ठीक है, तो ये हो गया, ये सोल्यूशंस आपको देखने की ज़रूरत नहीं है। तो ये लिख सकते हैं portions of the graph between six to ten describe the uniform motion of the car, because मैंने आपको क्या बोला यहाँ पर कि इसके बाद से आप देख रहे हैं ये एक यूनिफॉर्म मोशन में चल रहा है, तो सिक्स सेकेंड के बाद से आप देखते हैं तो ये पूरा का पूरा यूनिफॉर्म मोशन में चल रहा है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, state which of the following situations are possible and give an example for each of these. ठीक है, पहला है आपका an object with a constant acceleration but with zero velocity. ठीक है, तो इसकी सिचुएशन से बतानी है आपको कि एसिलरेशन उसका कैसा है, कांस्टेंट है, बट वेलोसिटी क्या है, जीरो है। तो आप इसको क्या बोल सकते हैं, free fall of an object. ठीक है, वेलोसिटी क्या है उसकी, जीरो है और एसिलरेशन कांस्टेंट में, तो फ्री फॉल वो कांस्टेंट एसिलरेशन से चला आ रहा है। दूसरा बोला गया an object moving in a certain directions with an accelerations in the perpendicular directions. An object moving in certain directions, ठीक है, किसी सर्टेन डायरेक्शंस में वो मूव कर रहा है विद इन एसिलरेशंस, एक एसिलरेशंस के साथ इन द परपेंडिकुलर डायरेक्शंस, किस डायरेक्शंस में, परपेंडिकुलर डायरेक्शंस में एक मूव कर रहा है ये, तो ये कैसा हो जाएगा, an object moving in a certain directions. ठीक है, सर्टेन का मतलब कभी ये इस डायरेक्शंस में है, कभी इस डायरेक्शंस में, कभी इस डायरेक्शंस में, कभी इस डायरेक्शंस में है, बट कैसा है, परपेंडिकुलर डायरेक्शंस है, तो ये क्या हो जाता है आपका एक तरीके का सर्कुलर पाथ। तो आप क्या बोलेंगे, object moving in a circular path. ठीक है, क्वेश्चन टेन और लास्ट क्वेश्चन है, an artificial satellite is moving in circular orbit of radius forty two thousand two hundred fifty kilometre, calculate it speed if it takes twenty four hour to revolve around the earth. ठीक है, तो आपको पता होता है होना चाहिए स्पीड इज इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस बाय टाइम होता है। डिस्टेंस कितना है, फोर्टी टू थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी है और ये है आपका ट्वेंटी फोर, बट आपको आंसर्स निकालना है मीटर पर सेकेंड में। ठीक है, तो आप इस तरीके से निकाल सकते हैं। आ, ये है आपका आर्टिफिशियल सैटेलाइट, ये कैसे रोटेट कर रहा है, सर्कुलर पाथ में। तो फॉर्मूला आपको याद रखना है, speed is equal to distance by time होता है। ठीक है, तो डिस्टेंस अगर सर्कुलर पाथ का लेते हैं तो उसे हम क्या नाम दे देते हैं, सरकमफेरेंस। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर टू पाई आर हो जाएगा। ठीक है, अपॉन में टी हो जाएगा। बस इसी फॉर्मूले का यूज करके आपको अप्लाई करना है। तो अब आप सोचेंगे कि आर का वैल्यू क्या होगा, तो यहाँ पर रेडियस गिवन है ना भाई आपको forty two thousand two hundred fifty, तो आर की वैल्यू आपको ये रख देनी है, टू की वैल्यू टू रखनी है, पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन रखनी है और टी की वैल्यू आपको ट्वेंटी फोर आवर रखनी है। अब ये किलोमीटर में है, ये आवर में है, आप इनको कन्वर्ट कर लेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम इनको कन्वर्ट ही कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा Forty two thousand two fifty kilometre है, तो ये हो जाएगा आपका थाउजेंड से मल्टीप्लाई करके मीटर में कन्वर्ट हो जाएगा। ये आवर में है, इसको थर्टी सिक्स हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आपका सेकेंड में कन्वर्ट हो जाएगा। बस फॉर्मूले पे वैल्यू रखनी है। टू इंटू पाई की जगह पर twenty two by seven, R की जगह पर forty two thousand two hundred fifty into thousand, because metre में कन्वर्ट कर दिया है। टाइम की वैल्यू ट्वेंटी फोर आवर है, बट हमने इसको सेकेंड में कन्वर्ट कर दिया है, ठीक है। जीरो से जीरो कैंसिल आउट करेंगे, जीरो से जीरो कैंसिल आउट कर देंगे, ठीक है। नाउ, uh, टू से सिक्स को कर दीजिए थ्री टाइम पर, क्लियर। अगेन टू थ्री जा सिक्स, टू इलेवन जा ट्वेंटी टू, ये हमने कट कर दिया। अब यहाँ पर देखो इसको आप four plus two seven six plus two eight plus five thirteen, अब आप इनको कट करेंगे, ठीक है, तो कुछ देखेंगे ये thirty three thousand seventy three point seven four metre per second आ जाएगा। आप इसको कट करके देख लेंगे कि ठीक है कितनी वैल्यू आ रही है। तो इस तरीके से आपको करना है, बिकॉज सर्कुलर पाथ में हम डिस्टेंस को सरकमफेरेंस ले लेते हैं, ठीक है, कि एक साइकिल को सरकमफेरेंस बोला जाता है और टू पाई आर से डिनोट किया जाता है, और टाइम आपको वही रखनी है, स्पीड का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस बाय टाइम, बस बेसिकली आपको इसी पे अप्लाई करना है, आपको आंसर मिल जाएगा। सो वीडियो को प्लीज़, अ, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, कमेंट करिएगा कैसा लग रहा है, और अगर कोई डाउट आता है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करिएगा। अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि वो भी इसका बेनिफिट ले सकें, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you for watching.